त्यौहार चाहे जो भी हो, gulab jamun एक ऐसी मिठाई है जो सभी के घर में बनाई जाती है या फिर बाहर से लाई जाती है और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। आज मैं भी आपके साथ gulab jamun की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, पर यह gulab jamun हम सूजी से बना करके तैयार करेंगे जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और घर के ही दो चार सामानों से बन करके तैयार हो जाती है। बस इसे बनाने के लिए आपको दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा जिससे आपके gulab jamun जो है तेल में जाकर के फटेंगे नहीं और बहुत ही सॉफ्ट बन करके तैयार होंगे। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे आधा कप सूजी और यहाँ पर मैंने नॉर्मल वाली सूजी का यूज़ किया है जिसे हम उपमा वगैरह बनाते हैं ना, वही सूजी मैंने यहाँ पे ली है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी है तो उससे भी आप इस रेसिपी को बना सकते हैं, पर अगर नहीं है तो ये नॉर्मल सूजी लेकर उसे मिक्सर जार में डाल करके आप पीस लीजिएगा। अब gulab jamun के टेस्ट को थोड़ा सा और बढ़ाने के लिए हम यहाँ पे डाल देंगे दो टेबल स्पून मिल्क पाउडर। इससे क्या होता है ना, जो gulab jamun है उसमें हल्के से वो मावे वाला टेस्ट आ जाता है। तो बहुत ज़्यादा मिल्क पाउडर नहीं डालना है, सिर्फ दो टेबल स्पून ही आपको यूज़ करना है। दोनों चीज़ों को मैंने बढ़िया से यहाँ पे पीस करके इसका पाउडर बना लिया है। बहुत ज़्यादा चिकना ये पाउडर नहीं बनता क्योंकि हमने इसमें सूजी ऐड किया है। तो इसको एक बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। उसके बाद हम gulab jamun के लिए चाशनी बना करके तैयार करेंगे। तो उसके लिए एक कढ़ाई में हम डाल देंगे एक कप चीनी, उसमें हम डाल देंगे एक कप पानी। जितनी आपने चीनी यूज़ की है उतना ही आपको यहाँ पे पानी का यूज़ करना है। अच्छे से इसे मिला देंगे और यहाँ पे हमें कोई तार वगैरह की चाशनी नहीं बनानी है, हल्की सी चिपचिपी इसकी चाशनी बना करके तैयार करना है। तो इसके फ्लेवर को थोड़ा सा बढ़ाने के लिए, इसमें थोड़ा सा कलर लाने के लिए मैंने थोड़े से केसर के धागे डाले हैं। साथ ही दो से तीन हरी इलायची को छील करके मैंने इसमें डाल दिया है। अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं और अगर आपके पास इलायची का पाउडर है तो आप इलायची का पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। तो अच्छे से मैंने सारी चीज़ों को यहाँ पे मिक्स कर लिया है और चीनी के घुलने के बाद हम फ्लेम को लो करके इसे पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। उतनी देर में जो चाशनी है ना एकदम इस तरीके से हल्की सी चिपचिपी हो जाती है। हाथों से आप इसे टच करेंगे ना तो आपको वो चिपचिपापन महसूस होगा। तो चलिए चाशनी बिल्कुल रेडी है, इसको साइड में रख देते हैं। अब एक पैन लेंगे, उसमें हम डाल देंगे एक चम्मच घी। घी को थोड़ा सा फैला करके उसे बढ़िया से गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे टोटल एक कप और चार टेबलस्पून दूध का यूज़ कर रही हूँ। जितनी आपने सूजी ली है उसका डबल आपको यहाँ पे दूध डालना है, पर हमने दो टेबलस्पून मिल्क पाउडर भी डाला था तो उसके लिए मैं यहाँ पे चार टेबलस्पून दूध का एक्स्ट्रा इसमें यूज़ कर रही हूँ। अब फ्लेवर के लिए हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा इलायची का पाउडर। मिला देंगे इसे भी अच्छे से और मिक्स करने के बाद हम दूध में हल्का सा बॉयल आने तक के लिए इसे पका लेंगे। बहुत ज़्यादा आपको दूध को गर्म नहीं करना है, हल्का सा इसमें उबाल आने लगे ना उतनी देर तक के लिए इसे पका लेना है। तो देख सकते हैं हल्का हल्का इसमें बॉयल आने लग गया है। तो वापस इसे एक बार हम बढ़िया से मिला लेंगे और उसके बाद फ्लेम को लो करके हमने जो सूजी का पाउडर बनाया था वो थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करते जाएंगे। सारा पाउडर आपको एक साथ नहीं डालना है, नहीं तो इसमें लम्स बनते जाएंगे। और अगर आपसे अच्छे से मिक्स करते हुए नहीं बन रहा है, लम्स बन रहे हैं, तो आप फ्लेम को ऑफ कर दीजिए। पूरा पहले पाउडर अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद आप वापस से फ्लेम को ऑन कर सकते हैं। तो देख सकते हैं पूरा सूजी का पाउडर मैंने यहाँ पे बढ़िया से मिला लिया है। अच्छी तरीके से इसे मिक्स करते जाएंगे। बस आपको ध्यान रखना है कि फ्लेम एकदम लो होना चाहिए, क्योंकि जो सूजी है ना बहुत जल्दी से दूध को एब्जॉर्ब कर लेती है और ये एकदम जल्दी से गाढ़ा होने लग जाती है। तो आपको इसे छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, लगातार इसे इसी तरीके से चलाते जाना है। और अगर थोड़े बहुत लम्स रह भी गए हैं तो आप उसे स्पैचुला से हल्का सा प्रेस करते जाइए, दबाते जाइए, तो सारे लम्स खत्म हो जाएंगे और आपका जो पेस्ट है ना एकदम स्मूथ बन करके तैयार हो जाएगा। तो देख सकते हैं धीरे धीरे करके गाढ़ा होने लग जाता है। साथ ही साथ इसने पैन को भी छोड़ना शुरू कर दिया है।
आप देख सकते हैं ये जो पेस्ट है ना एकदम मावे की तरह आपको दिखाई दे रहा होगा। बिल्कुल भी इसमें सूजी के वो दाने दिखाई नहीं देते क्योंकि सूजी को हमने अच्छी तरीके से पीस लिया था। तो जब ये पेस्ट इस तरीके से डो के फॉर्म में आने लग जाए, एक साथ इकट्ठा होने लग जाए, तो उसी समय हम गैस को ऑफ कर देंगे। उससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे क्योंकि इसमें थोड़ी सी नमी होनी चाहिए। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा पका देंगे तो वो हार्ड हो जाएगा, फिर आपके gulab jamun अच्छे से बनेंगे नहीं, उसमें क्रैक्स आने लग जाएंगे और वो फटने लग जाएंगे। उसके बाद कोई बड़ा सा परात या फिर थाली ले लेंगे और उसमें आधी छोटी चम्मच घी डाल करके हम इसे बढ़िया से ग्रीस कर लेंगे क्योंकि जो सूजी का मिक्सचर है ना वो चिपकने लग जाता है। उसके बाद ये सारा डो हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। एक स्पैचुला की सहायता से हम इसे थोड़ा सा फैला करके अच्छे से प्रेस करते हुए हम इसे स्मूथ करते जाएंगे ताकि हमारा जो मिक्सचर है ना एकदम स्मूथ बन करके तैयार हो और जब हम इसमें gulab jamun बनाए ना तो वो बिल्कुल भी उसमें क्रैक्स ना आए, एकदम चिकना चिकना ये बन करके तैयार हो। आप चाहें तो इसे हाथों से भी कर सकते हैं, बट अभी ये बहुत गर्म है तो आप इसे टच नहीं कर सकते। अगर आपको हाथों से अच्छे से मैश करना है तो आप इसे थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए, उसके बाद आप इसे कर सकते हैं। बस आपको ध्यान रखना है कि इसे बहुत ज़्यादा ठंडा होने तक के लिए नहीं रुकना है। तो चलिए अच्छी तरीके से मसल मसल के मैंने इसको एकदम चिकना कर लिया है। आपको लग ही नहीं रहा होगा देख करके ये सूजी है, एकदम आटे की तरह ये दिखाई देता है। अब आधी छोटी चम्मच हम इसमें वापस से घी डालेंगे और थाली के नीचे जितना भी कुछ लगा हुआ है उसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसका एक डो बना करके हम तैयार करेंगे। ये देखिए, देख सकते हैं बहुत ही आसानी से बन जाता है। अब हाथों को क्लीन करके हाथ में थोड़ा सा घी लगा करके हम इसे ग्रीस कर लेंगे और बिल्कुल छोटे साइज़ का पोर्शन हम ले लेंगे। नींबू से भी छोटे साइज़ का हमें लेना है या फिर जितना बड़ा या फिर छोटा आप gulab jamun बनाना चाहते हैं ना उस हिसाब से भी आप यहाँ पे ले सकते हैं। अब हाथों से इसे दबाते हुए दोनों हाथों के बीच में रख करके हम इसे gulab jamun का शेप दे देंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं एक हाथ के ऊपर रख करके हल्का सा इस तरीके से हिलाएंगे ना तो बहुत ही बढ़िया शेप आता है। बिल्कुल भी इसमें क्रैक्स नहीं है, आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ हमारा ये बॉल बन करके तैयार हुआ है। तो अब इसी तरीके से बाकी के gulab jamun को भी हम बना करके तैयार करेंगे। और अगर आपने पेस्ट को थोड़ा सा ज़्यादा पका दिया है, वो थोड़ा सा सूख गया है, तो आप उसमें दो टेबलस्पून गुनगुना दूध डाल दीजिए और अच्छे से उसे मिला लीजिए। तो आपका जो पेस्ट है ना वापस से हल्का सी उसमें नमी आ जाएगी और आप बढ़िया से gulab jamun बना करके तैयार कर सकेंगे। और अगर आपका जो पेस्ट है वो थोड़ा सा ज़्यादा गीला हो गया है तो आप उसमें दो चम्मच एक्स्ट्रा मिल्क पाउडर डाल दीजिए, तो भी आपका जो पेस्ट है वो बढ़िया बन करके तैयार हो जाएगा। तो चलिए कुछ इतने सारे gulab jamun मैंने बना करके तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे फ्राई करेंगे। Gulab jamun को फ्राई करने के लिए ऑयल मैंने यहाँ पे गर्म कर लिया है और जो ऑयल है ना वो मीडियम गर्म होना चाहिए। बहुत ज़्यादा आप गर्म कर देंगे तो क्या होगा, ऊपर से gulab jamun पक जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और अगर कम गर्म करेंगे तो क्या होगा, सारे gulab jamun जो है वो फटने लग जाएंगे। तो एक छोटा सा बॉल मैंने यहाँ पे डाल करके देखा है, आप देख सकते हैं हल्का हल्का इसमें बबल्स आ रहा है। इसका मतलब जो ऑयल है ना एकदम परफेक्टली गर्म है। तो थोड़ा सा हम इसे फ्राई करके देखेंगे। ये जो बॉल है ना वो बिल्कुल भी फट नहीं रहा है, इसका मतलब जो gulab jamun है एकदम परफेक्ट बने हैं। तो एक एक करके हम इसमें सारे gulab jamun डाल देंगे। दो तीन सेकंड का गैप लेकर के डालिएगा, नहीं तो जो ऑयल का टेम्परेचर है वो कम हो जाएगा, फिर gulab jamun जो है ना अच्छे से फ्राई नहीं होंगे, वो फटने लग जाएंगे।
अभी आप देख सकते हैं बहुत सारे बबल्स हैं तो हम इसे टच नहीं करेंगे। जैसे ही बबल्स थोड़े से कम होंगे हम छोटा वाला स्पून लेकर हल्के हल्के इसे हिलाते जाएंगे ताकि ये चारों तरफ से बढ़िया से फ्राई हो जाए। कुछ देर बाद आप देखेंगे ना ये अपने आप ही इस तरीके से फूल फूल करके ऊपर आ जाते हैं और किस तरीके से ऑयल में ये डांस करने लग गए हैं। हमने इसमें सोडा वगैरह किसी चीज़ का भी यूज़ नहीं किया है, उसके बाद भी आप देख सकते हैं gulab jamun जो है वो किस तरीके से फूले हैं और कितनी अच्छी तरीके से ये फ्राई हो रहे हैं। आप gulab jamun को फ्राई करते समय उसका कलर आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अगर आपको थोड़ा सा डार्क कलर चाहिए तो आप इसे ज़्यादा देर तक फ्राई कीजिए और अगर आपको इसका कलर हल्का सा सुनहरा चाहिए तो आप इसे थोड़ा सा कम फ्राई कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं बढ़िया से ये फ्राई हो गया है। मैं इतना ही इसे रख रही हूँ, इससे ज़्यादा मैं इसे फ्राई नहीं कर रही हूँ। तो चलिए इसे अभी हम निकाल लेते हैं और देख सकते हैं बिल्कुल बिना फटे एकदम बढ़िया से हमारे gulab jamun जो है वो बन करके तैयार हो गए हैं। तो इसको हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से बाकी के gulab jamun को भी हम फटाफट से फ्राई कर लेंगे। साथ ही मैंने यहाँ पे चाशनी को भी हल्का सा गर्म होने के लिए रख दिया है, क्योंकि चाशनी हमने पहले से बना करके रखी थी तो इसलिए उसे हमें थोड़ा सा गर्म करना है, बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करना है। तो ये चाशनी जो है बॉयल नहीं हो रही है लेकिन ये गर्म है। तो इस गर्म चाशनी में अब हम ये सारे gulab jamun डाल देंगे। तो एक बार में मैंने जितना फ्राई किया था वो सारा मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। अच्छे से इसे एक बार हम मिला लेंगे। उसके बाद इन गुलाब जामुनों को हम एक घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि जो सारे gulab jamun हैं वो अच्छे तरीके से चाशनी को एब्जॉर्ब कर लें और एकदम सॉफ्ट और टेस्टी बन करके तैयार हों। तो चलिए एक घंटे के बाद अब इसे हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं gulab jamun अच्छे से फूल चुके हैं, चाशनी को उसने बढ़िया से एब्जॉर्ब कर लिया है और एकदम सॉफ्ट बन करके तैयार हो गए हैं। हाथों से जब आप इसे इस तरीके से दबाएंगे ना तो आपको महसूस होगा कितने ज़्यादा ये सॉफ्ट बने हैं। तो gulab jamun को फटाफट से हम सर्व कर लेते हैं। ये जो suji ke gulab jamun है आप देख सकते हैं बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बन जाते हैं और खाने में आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये suji ke gulab jamun है, इतने ज़्यादा ये टेस्टी लगते हैं। तो अगर आपने आज तक इस रेसिपी को ट्राई नहीं किया है तो एक बार आप इसे ज़रूर बनाइएगा, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो जो भी सारी चीज़ें इस वीडियो में मैंने आपको बताई हैं, अगर वो सारी चीज़ों को आप फॉलो करेंगे तो आपके gulab jamun भी पहली बार में एकदम परफेक्ट बन करके तैयार होंगे। आप देख सकते हैं अंदर से कितनी बढ़िया इसमें जाली आई है और एकदम ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है, बिल्कुल भी इसमें गांठें नहीं पड़ी हैं। तो आप भी इस टेस्टी gulab jamun की रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाइए, खाइए। और अगर आपको आज की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।